हम लोग देख रहे हैं वीकली मार्केट रिव्यू आने वाले वीक में सेप्टेंबर फर्स्ट वीक में निफ्टी और बैंक निफ्टी आप्रफॉर्मेंस क्या होगा वो अप्रेंडिंग होंगे कि डाउंटर्डिंग इस वीडियो में जाने ही कोशिश करेंगे और साथ ही सा आने वाले वीक में जो अब लग रहा है बैंग निफ्टी पॉजिटिव लग रहा है आने वाले वीक में जो निफ्टी है वो 11,289 का एक स्टॉप प्लोस रखके हम 11,378 में बाइंग कर जकते हैं हमें ऐसा लगता है कि 11,650 तक निफ्टी का टार्गेट होना चाहिए आने वाले नेच्ट प्रीक में अब बैंग निफ्टी अभी भी दोनों बहुत ही aggressive लग रहे हैं अभी भी buying opportunity properly है मैं आपको recommend नहीं करूँगा निफ्टी और बैंग करने की सला भी नहीं दूँगा और इस level पर buying करने की सला भी नहीं दूँगा निफ्टी में अगर एक देखो तो एक psychological level 12,000 के करीब हमें तो 12,200 यह तकरीव नहीं हम लोग नजदीक में निफ्टी को ट्रेड करता हूं देख सकते हैं आने वाले वीक में अगर बैंग निफ्टी की बात करूँ तो बैंग निफ्टी 26,200 तक जा सकता है आने वाले वीक में या शायद एक वीक के बाद चाए दो वीक लग जाए वहां लोग अभी वेट एंड वाच की सिट्वेशन में हैं हम लोग सिर्फ देखें निफ्टी और वैंक में प्रफॉर्मेंस क्या है और पहले के हमारे पास अगर शेर्स हैं तो उसमें ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करें हम अगस्ट मंत का प्रॉफिट सकते हैं एक अगस्ट से 29 अगस्ट तक का स्टेट्मेंट है और अभी हमारे पास ब्रिटानिया अल्ट्राटेक सेमेंट और यूपिल ये तीन शेर्स की पोजिशन ओपन है जो हमारे पास अभी ब्रिटानिया के पास शेर अल्ट्राटेक के 25 शेर और यूपिल के 80 शेर हमार buying opportunity देख सकते हैं, हमने इसमें अपडेट किया है, इसे बजाज finance है, bank nifty properly positive है, SGC limited है, SGC bank है, ICSA bank है, nifty भी positive है और ultra deck cement, इसमें हमनों buying opportunity देख सकते हैं, इसके पहले आप अपना भी study कीजिए, properly देखिए, उसके बाद ही हमारे recommendation यह आप watch कर सकते हैं, properly, कि इसका performance आने वाले week में कैसा होगा, यह properly आप देख सकते हैं, वीडियो stop करके भी आप देख सकते हैं, अच्छी तरह कौन-कौन से stocks हमने दिये हुए हैं आपको, अगर stock market से related, हम थोड़ी सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड और रिलेटिव के शाथ भी कि उनको भी पता चले कि stock market में क्या-क्या opportunities हैं और क्या-क्या वहाँ पे profit and loss और क्या-क्या risk है, नमस्कार, धन्यवाद.